हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel पर। दोस्तों ये वीडियो भी आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो में मैं जो आपको बताने वाला हूँ, मुझे नहीं लगा था कि लोगों को इसके बारे में नहीं पता होगा, बट कुछ दिन से कमेंट आ रही थी इस चीज़ को लेकर, और मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो भी डाली थी Lintel Beam को लेकर और शटरिंग को लेकर। तो उसमें लोगों ने ये भी पूछा था कि हमें इसका साइज़ क्या रखना चाहिए। तो यहाँ पे मैं आपको उसके साइज़ के बारे में बताने वाला हूँ। और मैं एक चीज़ और अब आपको बता देता हूँ कि बहुत से लोग उसको हल्के में रहते हैं और इसका कोई साइज़ रखते ही नहीं है, मतलब एक मामूली सा कुछ एक सरिया डाल दी, दो सरिया डाल दी, या दो इंची तीन इंची का ये Beam दे दिया, जैसे कि आपको फोटो में दिखाई दे भी रहा होगा। बट ऐसे आपको कभी नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसका बहुत ज़्यादा यूज़ रहता है हमारे घर में, तो इसलिए यहाँ पे इसके साइज़ को भी जानना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो हम अगर इसके साइज़ की बात करें तो देखो, ये तो आपको पता है कि हम कहाँ देते हैं, इसको Lintel Beam बोला जाता है और कुछ लोग इसको Door beam भी बोलते हैं। हमारे घर में दी जाने वाली Window या दरवाजे जो दिए जाते हैं, उसके ऊपर एक हमारी जो भी दीवार बनाई जाती है, तो उस दीवार का डायरेक्टली लोड हमारे दरवाज़ों पे या चौखट पे ना पड़े, इसलिए उसको एक Beam दिया जाता है ताकि वो ट्रांसफ़र हो सके बाकी दीवार पे या Column पर। तो हम बात करते हैं इसके साइज़ को लेकर। तो यहाँ पे अगर मैं इसकी साइज़ की बात करूँ तो जैसे मान लो नौ इंची की दीवार में कोई दरवाज़ा है आपका, ठीक है, या Window है, तो Beam की चौड़ाई भी नौ इंची ही रहेगी, ये तो आपको मालूम है। लेकिन इसकी मोटाई की बात करें तो छः इंची आपको इसकी मोटाई रखनी है। छः इंची से कम आपको इस Beam की मोटाई नहीं देना चाहिए अगर आप एक सही में Beam देना चाह रहे हैं तो। अगर मैं इसकी और बात करूं, जो हमारा मान लो कोई दरवाज़ा है आपका जिसका चौड़ाई है चार फीट की या तीन फीट की मान लेते हैं एग्जाम्पल पर, क्योंकि ज़्यादातर तीन साढ़े तीन फीट के दरवाजे होते हैं, तो तीन फीट का आपका कोई दरवाज़ा है तो उसकी जो आ, हमारी लेंथ रहेगी Beam की वो एक एक फीट मिनिमम एक्स्ट्रा होगी, यानी कि एक फीट अगर आपका लेफ्ट साइड बढ़ेगा और एक, एक फीट आपका राइट साइड बढ़ेगा, यानी कि अगर Beam की सरिया पूरी जो बांधी जाएगी वो आपकी पाँच फीट बांधी जाएगी, तीन फीट का दरवाज़ा और पाँच फीट का आपका ऊपर जो Beam रहेगा वो दिया जाएगा। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है इसके साइज़ को लेकर। ये तो हो गया नौ इंची की दीवार के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे अगर कुछ मुझसे पूछते हैं कि चार इंची की दीवार में हमारा कोई दरवाज़ा आ रहा है या Window आ रही है, तो क्या हमें उस दीवार पे Beam देना चाहिए या नहीं देना चाहिए? तो बिल्कुल देना चाहिए, आपको चार इंची का Beam भी देना चाहिए। ये आपकी चौड़ाई तो चार इंची रहेगी और कोशिश करना जो इसकी हाइट रहेगी Beam की वो आप पाँच से छः इंची के बीच में रख पाएँ, क्योंकि ये चीज़ें ठीक रहेंगी। और वहाँ पे आपको सरिये की भी मैं आपको डिटेल दे देता हूँ, दो सरिया टॉप में रहेंगी, दो सरिया बॉटम में रहेंगी, ठीक है। ये दोनों सरिया आपको ध्यान रखनी है। अगर इसमें मोटाई की बात करें सरिये की तो बारह एम एम की और टेन एम एम की दोनों दे सकते हो आप। वैसे मैं रिकमेंड करता हूँ कि अगर आप छः इंची के मोटाई में Beam डाल रहे हो तो वहाँ पर आप बारह एम एम की सरिया दो, काफ़ी ठीक रहेगा। आपका स्पैन कोई अगर ज़्यादा है, चार फीट है चौड़ा है, पाँच फीट चौड़ा, खाली जगह बच रही है, कोई हॉल होता है, तो भी वहाँ पे कुछ लोग क्या नाम है खाली जगह छोड़ते हैं, वहाँ भी आपको Beam की जो है मोटाई है छः इंची रखनी ही चाहिए और साथ ही उसमें सरिया जो है बारह एम एम की मोटाई की सरिया इस्तेमाल करनी चाहिए। तो इससे आपको ये तो पता चल गया कि हमें Beam का साइज़ क्या रखना है, ये आपको ध्यान रखना है। बहुत से लोग कंफ्यूज थे, मुझे लगा सबको पता होगा, इसलिए मैंने एक वीडियो बना दी है। अगर इसके रिगार्डिंग कुछ डाउट रह गया है तो फिर भी कमेंट में टाइप कर देना। और हाँ, मैंने जो शटरिंग कैसे करनी होती है उसके ऊपर एक वीडियो डाली है, क्योंकि कुछ लोग शटरिंग सही से नहीं कर पाते, वो क्या करते हैं कि Beam के, Beam से पहले एक ईंट का रद्दा लगाते हैं। तो आपको कैसे शटरिंग करनी चाहिए उसके ऊपर मैंने एग्जैक्टली वीडियो बनाई है, कैसे जुगाड़ किया गया है वो आप जाके देख सकते हैं। आप भी अपने घर में इस तरीके से कर सकते हैं। वीडियो छोटी थी बट नॉलेज काफ़ी ज़्यादा मुझे लगा कि लोगों तक पहुंचानी चाहिए थी। वीडियो छोटो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना अभी तक नहीं किया इसी तरह की प्रैक्टिकल वीडियोस देखने के लिए। Thank you for watching video, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।